अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी तंदूरी रोस्टेड मसाला चिकन की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी बनेगा और झटपट से आप इसको बनाकर तैयार कर लेंगे। टेस्ट में एकदम चटपटा सा चटकारेदार ये मसाला चिकन बनकर तैयार होता है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है। तो रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने डिलीशियस रेसिपी को कैसे बनाया। तंदूरी मसाला चिकन बनाने के लिए यहाँ पर हमने देखिए तीन इस तरह से फुल लेग्स ले लिए हैं, इस तरह के ले लीजिएगा। अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया था, एक छन्नी में डालकर रख दिया जिससे कि इसका सारा पानी ड्राई हो गया, पानी नहीं होना चाहिए चिकन में। अब इसमें कट लगा लेंगे तो एक नाइफ़ की मदद से इस तरह से आप कट लगा लें जिससे कि जब हम इसको मैरिनेट करेंगे, मसाले लगाएंगे तो वो उसके फ्लेवर अंदर तक जाएंगे। तो इसमें हमने कट लगा लिए हैं, तो इसको मैरिनेट करेंगे। तो फर्स्ट मैरिनेशन में रखेंगे, पहले वन टीस्पून नमक ऐड कर देना है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक लेमन जूस, तो बड़े साइज़ का आप लेमन ले लीजिएगा, उसका जूस निकाल लीजिए, इस तरह से ऐड कर दीजिएगा। अब अच्छे से सभी चीज़ों को यहाँ पर मिक्स करेंगे और इसी के साथ ही यहाँ पर वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर दीजिएगा। अच्छे से रब कर लीजिएगा। इस तरह से फर्स्ट मैरिनेशन में रखने का मतलब है चिकन को एकदम मॉइस्ट और टेंडर बनाना। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे। तब तक यहाँ पर हम इसका सेकंड मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। तो एक बोल लीजिए, इसमें हमने फोर टेबल स्पून दही को छन्नी में डालकर रख दिया था एक घंटे के लिए, जिससे कि इसका सारा जो पानी था वो निकल चुका है। इस तरह से हैंकड़ हमको मिल गया है, ये ऐड कर लेंगे। और वन टीस्पून यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है, कुछ पाउडर मसाले। तो यहाँ पर टू टीस्पून चाट मसाला पाउडर, वन टीस्पून काला नमक, वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, टू टीस्पून कुटा हुआ धनिया, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून रेगुलर लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून काली मिर्च और यहाँ काली मिर्च का पाउडर और two pinch red food colour. Colour optional है, आप चाहें ऐड करें वरना स्किप भी कर सकते हैं। वन टेबल स्पून यहाँ पर कसूरी मेथी ऐड कर देंगे। इसको हमने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया और इस तरह से ठंडा होने पर क्रश कर कर इसमें ऐड कर दिया, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। वन फोर टी स्पून अजवाइन ऐड कर देंगे, ये पेट के लिए बहुत अच्छी होती है और तो इसमें ऐड कर देंगे, फ्लेवर भी अच्छा आता है। और इसमें दो टेबल स्पून ऑयल ऐड कर देंगे, एक लेमन जूस। ये सभी इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पर मैं डाल दूँगी तो चेक कर लीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इस मैरिनेशन में। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो मैरिनेशन है अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है। और यहाँ पर चिकन को रखे हुए भी देखिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं मैरिनेट किए हुए। देखिए इतना सारा इसने पानी रिलीज़ कर दिया है कर दिया है। अब इस पानी को हम अलग कर देंगे, पानी नहीं लेना है इसका, सिर्फ चिकन चाहिए। तो इसमें हम ऐड कर देंगे मैरिनेशन जो हमने बनाकर रखा हुआ था।
अब अच्छे से इसको रब करेंगे, बहुत अच्छे से लगा लीजिएगा, आगे पीछे दोनों साइड से चिकन पर ऐड कर लीजिएगा। ये देखिए इस तरह से। और जो हमने कट्स लगाए हैं उस पर भी अंदर इस तरह से हाथों से रब कर दीजिएगा। इसको कवर कर देंगे, 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। और देखिए जो मैरिनेशन बचा है उसको आप साइड कर दीजिए, इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। अब इसको हमने करना है फ्राई। तो यहाँ पर मैं आज चिकन को बेक करूँगी एगारो के रेजेंसी एयर फ्रायर में। आप नॉर्मल तवे पर या फिर पैन में भी बना सकते हैं, उसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर अपलोड है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी कि किस तरह से आप पैन या तवे में बना सकते हैं। अब यहाँ पर हमने देखिए ये एयर फ्रायर की बास्केट ले लिया है, इसमें बटर पेपर अप्लाई कर देना है इस तरह से। बटर पेपर में हमने कुक करेंगे चिकन को, जिससे कि चिकन एकदम मॉइस्ट और जूसी बनकर तैयार होगा। अब जो पीसेज है हमारे चिकन के वो इस तरह से अरेंज कर लेंगे। ये देखिए हमने अरेंज कर लिए हैं। अब इसको हमने कवर कर देना है, कोई ऑयल बटर इसमें ऐड नहीं करना है। अब इसको प्लेस कर देना है एयर फ्रायर के अंदर। ये देखिए इस, इस तरह से। तो इसमें बहुत अच्छा कुक होता है, मल्टीपर्पज़ कुकिंग कर सकते हैं आप, बेकिंग, चिकन को एयर फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए हमने इसको ऑन कर लिया 185 डिग्री पर, और ये वाला ऑप्शन चूज़ कर लेंगे, चिकन वाला, चिकन लेग्स वाला। और देखिए 40 मिनट का ये टाइम दे रहा है, तो 40 मिनट के लिए हम इसको बेक करने के लिए छोड़ देंगे। तब तक यहाँ पर हम ग्रेवी तैयार करेंगे। और हाँ, अगर आप इस एगारो के रेजेंसी एयर फ्रायर को बाय करना चाहते हैं यानी खरीदना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखिए एक पैन में हमने 2 टेबल स्पून बटर को मेल्ट कर लिया था, जो हमारा मैरिनेशन जितना भी बचा था वो सारा इसमें ऐड कर लिया है। 2 मिनट हमने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। उसके बाद इसमें आधा कप पानी ऐड कर दीजिए दो दो मिनट पकाने के बाद। और फिर उसके बाद भी पानी डालने के बाद 2 मिनट और पका लीजिए लो टू मीडियम फ्लेम पर। इस तरह से आपकी ग्रेवी बनकर तैयार हो जाएगी। तो बस इसको हम साइड कर देंगे, फ्लेम को बंद कर देंगे। यहाँ पर हम मिंट रायता तैयार करेंगे। तो हमने 200 ग्राम दही को फेंट कर लिया है और आधा खीरा लिया है बारीक बारीक कट कर, एक कट कर कर, एक हरी मिर्च बारीक कट कर कर, एक टमाटर और थोड़ा सा पुदीना। टमाटर के बीज हमने निकाल दिए हैं, तो ये ऐड कर देंगे। और अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। देखिए पुदीने को इस तरह से हम तोड़कर डालेंगे जिससे कि इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इसको ऐड करने के बाद अब इसमें कुछ पाउडर मसाले जाएंगे। तो यहाँ पर आधा टी, एक टीस्पून डालना है भुना कोटा ज़ीरा, आधा टीस्पून चाट मसाला पाउडर, आधा टीस्पून काला नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसा भी आप खाना पसंद करते हो टेस्ट कर लीजिए, कम लगे तो और ऐड कर सकते हैं। इधर रायता भी तैयार हो गया है। अब यहाँ पर देखिए टाइमर भी ऑफ हो गया है, ऑटोमेटिकली ये टाइम एडजस्ट कर लेता है और ऑफ भी हो जाता है इस तरह से। देखिए अब ये चिकन को हम बाहर निकाल लेंगे बास्केट को। तो यहाँ पर मैं आपको खोल कर दिखाऊंगी। ये देखिए पहले इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे।
तो देखिए चिकन हमारा एकदम मॉइस्ट, जूसी और टेंडर बनकर तैयार हुआ है, क्योंकि हमने इसको बटर पेपर लगाया था, इस तरह से कवर कर कर इसको बेक किया है। अब यहाँ पर थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर देंगे, तो इसके लिए एक कोल गरम कर लिया है, कोयले को गैस पर ही कर लिया है हमने, इस तरह से ही रखा रहने दीजिए। और एक ग्रिल नेट ले लेंगे, फ्लेम को हाई करेंगे और थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर मेल्टेड बटर अप्लाई करेंगे दोनों साइड से। बस कुछ सेकंड के लिए आप इसको ग्रिल मार्क ले लीजिए, स्मोकी फ्लेवर भी आ जाएगा। अगर इस तरह से नहीं करना चाहते हैं तो डायरेक्ट ओवन में से निकालिए और बोल में रखिए, थोड़ा कोल गर्म करके उसमें बटर या ऑयल ऐड कर कर स्मोक लगा लीजिए। अब इसको सर्व कर लेते हैं। ये देखिए टेस्टी सी इस ग्रेवी के साथ थोड़े से प्याज के लच्छे लीजिए, एक नींबू और जो हमने रायता बनाया था मिंट रायता, उसके साथ सर्व कीजिए। इस रायता हमने सिंपल रायता बनाया क्योंकि चिकन ऑलरेडी मसाले वाला है। तो बस यहाँ पर मैं तोड़कर दिखाना चाहूँगी। ये देखिए बहुत ही टेंडर, बहुत ही जूसी बनकर तैयार हुआ है, एकदम हार्ड नहीं हुआ है। और यहाँ पर आप इसको रोटी के साथ, तंदूरी रोटी के साथ या फिर रुमाली रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। इसकी रेसिपी मेरे चैनल चैनल पर अपलोड है, तंदूरी रोटी, रुमाली रोटी की, आप चेक कर सकते हैं। तो बस इस तरह का, इस तरह से इसको सर्व कीजिए। ये देखिए बहुत टेस्टी लगेगा, जिसको भी आप खिलाएंगे आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।